अलो फ्रेंट्स में अलतमास और में उर्यल बेवरेच छोड़ा मशीन कंपनी के और साथ सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हुमारी यूट्व चैनल्स पर आज जो आपके लिए मॉडल लेकर के आया हूं यह जंबो मॉडल है जंबो मॉडल के अंदर हमने एक एडवा इस वीडियो मां अंतक बने रहे हैं इसके अंदर हमने क्या चैंजिस किया हूं भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा ठीक है आई आई आपको सुरू करते हैं हम लोग यहां से और बस्तरा को बहुती बैस्ट बना सकते क्योंकि हम लोग सिर्फ लिए इंदर सेल हो रहा है तो हम आलंदुलग जो इसका एक्स्प्रियंश हो साइद ही किसी कंपनी को हो इतना अच्छा इक्स पर आपडेट करना चीए कैसे मशीन बनानी है कैसे मशीन ऑपरेट करेंगी कि कि आप देख सकते हुआ पर 200 ml का प्रोडेक्शन चालू है यहां पर 600 ml का चालू है हमने जो मशीन के अंदर चेंजिस की हो यही किया है कि पहले किसा था कि मशीन में एक ही तरफ चलता था या तो 200 ml चलेगा या 600 ml चलेगा सवा लिटर चलेगा सवा दो लिटर चलेगा दोनों स देख सकते हों यहां से हमने पूरा अलग कर दी है हमारी रियल बेवरेज शोड़ा मशीन कंपनी है जो इसा अपडेट लाती रहती है सायद आपको और दूसरी कंपनी में मिले जिसे हमारे नाम से लोगों ने नाम रखे है ठीक है नाम रख देने से मशीन का काम अच्छा न आप देख सकते हों जिंदाल का रो मैट्रियल तो सर्व जिंदाल कंपणी जो मट्रियल देती है ना हर किसी और को मैट्रियल दे सकती हो उनके बहुत सारे मट्रियल अवेल हएल है ठीक है मगर यह 304 बहुत बड़ी बात यहिए कि 304 100% बाडई देना ठीक है हमारी कंपनी द प्लस आपको पूरी सर्विस देती है पूरा गाइट करती है कैसे मशीन को ऑपरेट करना कैसे फ्लिवर बनाना कैसे बाजार के अंदर फ्लिवर को सप्लाई करना यह सारा कुछ सबसे ज्यादा एक्सपीरिंस हमें आपको बता दू देखो यह हमारा प्रॉडेक्ट बाजार के सब्सक्राइब करते हैं यह सब्सक्राइब करते हैं अगर आप इस चैनल पर नया है वीडियो पहली बार देखते हूं आपको इसका कोस्टिंग बता दू कि यह बहुत ही अच्छा बिजनेस है इसके अंदर आपको यह साड़े चार रुपे में बाटल पढ़ता है यह 200 ml का और दस रुपेस का MRP होता है और यह बाजार के अंदर वाले वगेर आपको दोगे तो आठ रुपे में यह वाप पर उनकी दुकान पर पहुंचता है और दस रुपे में आगे सेल करते हैं प्रिक्राइब सोडा बहुत ही स्ट्रॉंग रहेगा इंशाला बहुत बेस्ट क्लिटी का सोडा रहेगा यह मशीन के अंदर डबल कॉंप्रेसर लगे हुए है और सॉफ्ट्वेर ऑपरेटिंग है ट्राइमर बेज नहीं है मशीन अमारी है यह एक ही कंपनी एसी रियल वेज जो बार बार मैं आपको इससे बेले भी बोल चुका हूं और फिर से बोल रहा हूं कि सोडा बोटलिंग ब्रांट खरीद लेना बहुत बड़ी बात नहीं है मगर उसके बाद उसमें से प्रॉड़क्त है आप होकर कि बाजार के अंदर आपको सैल करना है तो अगर अच्छी कॉलिटी का स अच्छी कॉलिटी है इसको बाजार के अंदर हमको टिकना है तो ऐसा बैस्ट कॉलिटी का सोटा बोटलिंग प्लांट डीजिए ताकि आपकी ब्रांड बन पैसा तो कमाल होगा आप नहीं बना सकोगा तो अच्छी ब्रांड बनाने के लिए अच्छी कंपनी से बाटलिंग करी भी ले सकते हैं कि वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज एक लाइक कर जिए हमारे सेनल पर अब नहीं आए तो हमारे सेनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक यू पर वाचिंग रियल पेवरेज थैंक यू